परदानमंत्री जस्टिन टूडो ने सोंबारनों एलान कीता है कि केनिडा सरकार चीन देवेच बने इलेक्टरिक वहना ते मोटे टैरिफ ठोकेगी चीन सरकार देवलो वड़ियां सबसीडियां प्रापत सस्यां इवी कारांदा अपने आटो बजार देवेच हड रोकन देलेई अमरीका दी सरकार ने हाल ही देवेच जहेही कदम चुके सान अते इससे तर्ष तेहुन केनिडा ने भी नवी निती इफ्तियार कीती है है हैलिफ अक्तूबर दोजार पच्ची देवेच होण वालियां फेडरल चोना तो पहला दा आखरी साल है अमरीके नियमा नो अपनों देलेई दबा पाई जान दुरान टूडो ने कि है के एक अक्तूबर तो चीन देवेच बनाएगे सारे इलेक्टरिक वाहना ते सौ फीसद सर्ट टैक्स लगाया जाएगा टूडो ने कि है के सरकार केनेडियन वरकरां देलेई बराबर दे मौक के देन ते कैनेडा दे ईवी उधियोगनू आपने मुल्क उतरी अमरीका ते दुनिया पार देवेच मुकाबले योग बनाओं देलेई एक अदम चोक रही है नवे टेरिफ एलेक्क्रिक आते कुछ हाइब्रिड कारां ट्रक का बसना दे डिलिवरी वेना दे ते लागू होन गे नवे टेरिफ शंगाय दे वेच बनिया अते कैनिडा दे वेच वेचियां जानवालियां टेसला कारा ते वी लागू होन गे 예ुई इस कदम दिनाल अमरीक की ऊटर निर पर तो चीन तो स्टील अते अलुमीनियम उत्पादां दे आयात ते पच्ची फीसद बादू टैक्स लागू करेगी टूडो अते उना दी काबिनेट ने एतवार दे रात बाइडन दे राश्ट्री सुरक्या सलाकार जेक सुलिवान नाल भी मुलाकात कीती जो की चीन दोरे दोते जान लग्यां कैनेडा दे वेचरों के संथे कसीनियर सरकारी अधिकारी ने केहा के कैनेडा अमरिका दे दबाद कारण एट टैरिफ लागू नहीं कर रहा है Automotive Parts Manufacturers Association जो की लम्मे समितो कैनेडा सरकार नूँ चीन नी एविज ते बाद्दू टेक्स लगाउन दी मांग का रही सी दे प्रेजिडेंट फेवियो फॉल पेने के है के कैनेडा सरकार कैनेडियन अटो उधियोग दी हिफास्थ ले खड़ी होई है